शादी के पहले दिल फेग शाहिद कपूर के नाम जुड़े इन सुन्दरियों के साथ शाहिद कपूर इस समय सुखी वेवाहिक जीवन जी रहे है मीरा राजपूर से विवा किया है दो खूपसूरक बच्चे भी है मीरा को जीवन साथी बनाने के पहले शाहिद दिल फेक किस्म के इनसान रहे है कुछ लड़कियों से उनके नाम जुड़े रोमैंस भी सुर्ख्यों में रहा पेश है उनकी तथा कथित रोमैंस वाले किस्से अमरिता राओ पहला प्यार शाहिद का सबसे पहले अमरिता राओ से नाम जुड़ा अमरिता को आप भूल गए हो तो आपको बता दे कि वे शाहिद की पहली हिरोई है इश्क विश्क में दोनों ने साथ में काम किया पहली फिल्म में काम करते समय अकसर हीरो हिरोईन एक दूसरे के प्रति आकरशित हो ही जाते है ये फॉर्मूला इन दोनों पर भी चल गया और कहा जाता है कि फिल्म बनते बनते दोनों में रोमैन्स शुरू हो गया ये मुहबत परवान चड़ती इसके पहले ही दोनों में ब्रेक अप की खबरे आ गई क्या हुआ, क्यू हुआ, रह से ही बना हुआ है करीना कपूर, सच्चा प्यार शाहिद की पहली फिल्म रिलीज होने के बाद लड़कियों में उनकी दिवान की देख शाहिद को पाने के लिए करीना कपूर मचल उठी शाहिद करीना के लिए शाहिद महज एक ट्रॉफी थे जिसे पाकर वे गर्व कर सकती थी दूसरी और करीना कपूर से शाहिद के महबत में गम भीरता थी इस रिष्टे को उन्होंने सुकारा भी दोनोंने सिदा चुप-चुप के जब वे मिट जैसी फिल्में भी की साथ-साथ घूमना चुट्या बिताना चलता रहा ऐसे लगा कि वे मानो एक दूसरे के लिए बने हो उन्हें बॉलिवुट का बेस्ट कपल माना गया शाहिद अपनी कुछ बाते करिना पर थोपने लगे कपूर खांदान के लोग नौनवेज खाय बिना रही नहीं सकते ऐसे खांदान की कन्या को शाहिद ने शाकाहरी बना दिया प्यार में शर्ते हावी होने लगी जो शाहिद करिना को अखरने लगी दोर विदेश में करीना टेशन की शूटिंग से अफ अलिखान के साथ कर रही थी रात तो रात सैफ का जादू करीना पर कुछ यूच चल गया कि विदेश से जब वे लौटी तब उनके दिल में शाहित की जगा सैफ रहने लगे थे करीना के इस करम से शाहिद काफी शौक रह गए करीना ने उन्हें अपनी लाइफ में से ऐसे हटा दिया जैसे दूद से कोई मक्खी को बाहर फेकता है शाहिद का दिल तूट गया इस जटके से उबरने में उन्हें काफी वक्त लगा करीना से ब्रेक अप के बाद किस्मत कनेक्शन नामक फिल्म में विद्या बालन और शाहिद कपो ने साथ काम किया दोनों की नजदीक्यों की खबर आने लगी का जाता है कि विद्या को महसूस हुआ कि शाहिद उनकी प्रतीक गम भी नहीं है क्योंकि उसी दौरान टैनिस संसनी सान या मिर्जा के साथ भी शाहिद के किस्से हवा में तैरने लगी फारण विद्या ने अपने कदम पीछे खीच लिए कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि किस्मत कनेक्शन को चर्चित करने के लिए भी शाहिद विद्या के रूमेंस के किस्से फ़लाए गए थे जो फिल्म रिलीज होने के बाद खुद बखोधी खत्म हो गए चलती रही लुकाच शिपी विद्या से लग होने के बाद शाहिद का नाम प्रियंका चूपरा से जोड़ा गया कमी ने फिल्म की शूटिंग के दोरा Anytime नसदीक आये गवास लगातार दोनों के रुमेंस के चर्चे होते रहे हाला कि दोनों मीडिया से इस मामले में बात करने से भी बचते रहे दोनों ने एक दूसरे के नसदीक घर भी लिये ताकि लगातार मिलते रहे शाहिद और प्रियंका पातियों में भी साथ नजर आते रहे लेकिन अपने रिष्टे की बाद उन्होंने कभी भी सुईकारी नहीं सुनाक्षे सिना, दोस्त या, प्रीमी शाहिद की मेज ऐसी हो गई कि जिस हिरोईन के साथ वे काम करते उनके साथ उनका नाम जोड़ा जाने लगा शाहिद इस पर नाराज भी हुए उन्होंने मीडिया से का कि ऐसा करना बंद करें क्योंकि वे पुरुष है और उनका कुछ नहीं बिगरता लेकिन महिलाओ पर इसका बुरा असर होता है इसी दोरान आर राज कुमार में वे सुनाक्षी सिन्हा के साथ अभीनाय करते हुए नजर आए सुनाक्षी और शाहिद की दोस्ती इतनी गहरी हो गई कि ऐसा लगने लगा कि बात आगे बढ़ रही है इस दोरान कुछ घटना है ऐसी घटी कि दोनों के बीच रुमैंस होने के खबरे पुक्ता लगने लगी गोव में शाहिद ने अपना बर्थर्डे बनाया तो सुनाक्षी भी वहाँ पहुची इसके बाद दोनों करण जोहर के चैट शो में भी साथ में नजर आए सुनाक्षी ने अपने बर्थर्डे मनाया तो शाहिद नजर नहीं आए बाद में पता चुला कि पार्टी खत्म होने के बाद छुपके से शाहिद पहुची और सुनाक्षी को लेकर यॉंग ड्राइब पर गए दोनों केवल अपने आपको दोस्त बताते रहें और धीरे धीरे दोनों की बीच में रुमैंस की खबरे अपने आप मर गई नर्गिस फाकरी सानिया मिर्जा के साथ भी उनका नाम जुड़ा आखिरकार मीरा राजपूत उनकी सिंदकी में आई